Hello everyone, I Harmeet welcome you once again on daily vocabulary session by Digital Tyari यानी DVS। ये जो वीडियो है ये आपके लिए डेली सुबह आठ बजे अपलोड कर दी जाती है, राइट। बिल्कुल भी हम देरी नहीं करते तो आप भी देरी मत कीजिएगा। डेली कुछ ना कुछ वर्ड सीखेंगे तभी vocabulary आपकी अच्छी हो पाएगी। जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि vocabulary ऐसी चीज़ नहीं है जिसे आप एक दिन में, एक हफ्ते में या एक महीने में सीख सकते हैं। डेली आपको कुछ ना कुछ वर्ड सीखने पड़ेंगे कुछ लंबे टाइम के लिए, तभी आप अच्छी vocabulary कर पाएंगे, राइट। और इसी पर्पस के साथ में कि आपको डेली कुछ वर्ड्स मिल सकें, डेली आप कुछ वर्ड सीख सकें, इसीलिए हमारे चैनल ने ये जो सेशन है, ये जो daily vocabulary सेशन है, ये स्टार्ट किया था इसी पर्पस के साथ में और बहुत सारी स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट पर, राइट। सो मेक श्योर आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो आपको इसी चैनल पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसमें हमने ऑलमोस्ट कह सकते हैं जितने भी वर्ड्स हमने देखे हैं आज तक, SSC, बैंक या टोफल, आइल्स, डिफेंस एग्जाम्स में, कोई भी एग्जाम हो कॉम्पिटिटिव, सारे एग्जाम से हम वर्ड्स लेकर आते हैं। उसमें कुछ वर्ड्स हम डेली आपके लिए करवाते हैं, राइट। तो स्टार्टिंग से आपको वीडियो देखना शुरू कीजिए। वैसे तो आप कहीं से भी देख सकते हैं, लेकिन सारी वीडियोस देखिए क्योंकि इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं सारे के सारे हर एक एग्जाम के लिए, राइट। और जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ, कोई भी आपको नया वर्ड जब भी, भी माइंड में आए या फिर आप कहीं भी एग्जाम देने गए हैं वहाँ पे कोई आपने नया वर्ड देखा, या आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, न्यूज़ चैनल देख रहे हैं इंग्लिश कोई, वहाँ पर आपने कोई नया वर्ड देखा, या कोई मूवी में या कहीं से भी आपको कोई भी एक नया वर्ड मिलता है, राइट, आपको लगता है कि नहीं मुझे इसका मतलब नहीं पता, तो आप कमेंट बॉक्स में उसका मुझे बता सकते हैं कि मैम इस वर्ड को आप एक्सप्लेन कर दीजिए, मैं डेफिनेटली उसको अपनी नेक्स्ट स्लाइड्स में कंसिडर करूंगी। जैसे कि हमारा जो फर्स्ट वर्ड है आज का वो है एलिजेडली, ठीक है। एलिजेडली जो वर्ड है ये ये देवराज पांचाल ने हमारी एक वीडियो में कमेंट किया था और बोला था इसका मतलब बताओ, ठीक है। तो एलिजेडली जो था, एलिजेडली का मतलब क्या होता है इसको अच्छे से समझेंगे। अगर देवराज अभी देख रहे हैं तो उन्हें भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो एलिजेडली सबसे पहले मैं बात करूंगी कि एलिजेडली क्या है। एलिजेडली एक एडवर्ब है। क्या है? एक एडवर्ब है, ठीक है। और इसका मतलब जानने से पहले मैं बात करूंगी एक वर्ड की जिससे ये वर्ड बना है, वो है एलिगेशन, ठीक है। I hope ये वाला जो वर्ड है ये आपने कहीं ना कहीं सुना हो, एलिजेडली भली ना सुना हो, लेकिन एलिगेशन I hope सबने सुना होगा, नहीं सुना तो अभी जान लो। एलिगेशन यानी किसी पर ऐसा आरोप लगाना, किसी पर इस चीज का ब्लेम लगाना कि उसने वो काम किया है या फिर उसने वो क्राइम किया है, लेकिन उस चीज का कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन हम बोल रहे हैं कि नहीं तुमने ये चीज की है, तुमने ये क्राइम किया है, तो किसी किसी को ब्लेम करना बिना किसी प्रूफ के, वो क्या होता है एलिगेशन, यानी किसी पर आरोप थोपना, ठीक है। ओके, समझ में आ गया, एलिगेशन का मतलब समझ में आया, ठीक है।
नेक्स्ट वर्ड, तो इसी से हमारा वर्ड बनता है एलिजेडली। एलिजेडली का मतलब होता है जब कोई आरोप, जब कोई क्लेम आप पर एलिजेडली तरीके से लगाया जाए तो उसका मतलब होता है कि कथित तौर पर, यानी उस चीज का कोई प्रूफ नहीं है लेकिन आप पर क्लेम किया जा रहा है कि आपने वो क्राइम या फिर आपने वो चीज की है। तो एलिजेडली का मतलब क्या हो जाएगा, कथित रूप से, यानी सिर्फ और सिर्फ क्लेम के पॉइंट ऑफ व्यू से हम बोल रहे हैं कि आपने ये काम किया है या फिर ये चीज हुई है, लेकिन उस चीज का कोई प्रूफ हमारे पास नहीं है, तो वो चीज कैसी हो जाएगी, एलिजेडली हो जाएगी। Got it? इसका सिनोनिम देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो सिनोनिम हो जाएगा रिपोर्टेडली। रिपोर्टेडली यानी रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग या लोगों के कहने के अकॉर्डिंग वो चीज हुई है, लेकिन उस चीज का कोई भी पर्टिकुलर प्रूफ नहीं है, तो वो क्या हो जाएगा, रिपोर्टेडली। एक और वर्ड जो कि हम प्रीवियस किसी वीडियो में भी कर चुके हैं, प्रिजम्पटिव। अगर कोई चीज प्रिजम्पटिव है तो उसका मतलब है सिर्फ और सिर्फ कहने के लिए या फिर कह सकते हैं ना अनुमान के अकॉर्डिंग, हमारे एस्टिमेशन के अकॉर्डिंग वो चीज हुई है, लेकिन एक्चुअल में उसका प्रूफ नहीं है। मैंने मैथमेटिकल जो फॉर्मूलाज होते हैं उनका एग्जाम्पल दिया था, ठीक है। टू प्लस टू फोर होता है, इस चीज का कोई प्रूफ नहीं है हमारे पास, लेकिन हमने अनुमान के हिसाब से क्या कर रखा है, इस चीज को कर रखा है, और जब भी हम इसको यूज करते हैं हमारा आंसर सही आता है, ठीक है। तो प्रिजम्पटिव यहाँ पर जो है ये एक एडजेक्टिव है, बाकी जो ये सारे हैं ये एक एडवर्ब्स हैं। ओके, एंटोनिम्स इसके हो जाएंगे इम्पॉसिबली, कि कोई चीज हो ही नहीं सकती, इम्पॉसिबल है, यानी प्रूफ है उस चीज का। दूसरा चीज हो गई अनक्वेश्चनेबली, यानी ऐसी चीज जिस पर सवाल नहीं उठाया जा सकता, जो चीज हुई है एक्चुअल में, यानी उस चीज का प्रूफ है, अनक्वेश्चनेबल है, यानी आप सवाल कर ही नहीं सकते उस चीज में, आप ये किसी चीज कह ही नहीं सकते कि ये चीज नहीं हुई है, ठीक है। तो अनक्वेश्चनेबली इसका एक क्लोज एंटोनिम तो नहीं बोल सकती, बट हाँ ये चीज क्या हो जाएगा, एक इसका हाँ दूर का एक एंटोनिम हो जाएगा। एक अच्छा इसका एंटोनिम बन सकता है प्रूवन, ठीक है, लेकिन प्रूवन एक एडजेक्ट, एक एडजेक्टिव है, ठीक है। प्रूवन यानी जो सिद्ध हो चुकी है चीज, एकदम कह सकते हैं ना हम श्योर हैं कि ये चीज हुई है, प्रूवन, प्रूव हो चुकी है, ओके, प्रूव है जिसका। तो एलिजेडली का I hope मतलब समझ आ गया होगा आपको भी और देवराज को भी कि एलिजेडली का मतलब ऐसी कोई चीज या ऐसी कोई एक्टिविटी जो सिर्फ और सिर्फ कहने के अकॉर्डिंग, क्लेम्स के अकॉर्डिंग हुई है, बट उसका कोई एक्चुअल प्रूफ नहीं है, ठीक है। ज्यादातर जो हमारे कोर्ट रूम्स होते हैं उसमें ये वर्ड यूज किया जाता है, जब ऐसे केसेस वगैरह चलते हैं ना वहां पर ये ज्यादातर वर्ड यूज किया जाता है। फिर भी देखते हैं कि किस तरह से इसका यूज हमने किया है कि he was serving a life sentence for crimes allegedly committed in her name, ठीक है।
वो जो है मतलब लाइफ सेंटेंस यानी पूरी जिंदगी उम्र कैद झेल रहा है। क्यों? उन क्राइम्स के लिए जो कि उसके नाम पर क्या किए हैं, एलिजेडली। एलिजेडली मतलब क्या होता है कि हाँ भाई क्लेम किए गए हैं कि हाँ इसने ये काम किया है, भले उसका प्रूफ मिला हो या नहीं मिला हो, ठीक है। तो एलिजेडली का मतलब क्या हो गया, ऐसी चीज जो कि सिर्फ कहने के अकॉर्डिंग, कथन के अकॉर्डिंग, क्लेम से अकॉर्डिंग हुई है, लेकिन उसका कोई प्रूफ नहीं है। चलिए अब जल्दी से ना नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं। तो नेक्स्ट वर्ड है हमारा स्नाल, ठीक है। ये क्या है? स्नाल। ओके, स्नाल सबसे पहले तो क्या है, एक वर्ब है, ठीक है। और स्नाल का मतलब होता है, दो मतलब बेसिकली इसके होते हैं। पहला मतलब होता है किसी को अपने चंगुल में, अपनी ग्रह में, अपने मतलब कह सकते हैं ना अपने वश में फंसाना, ठीक है। दूसरा होता है कि गुर्राना। बेसिकली जो एनिमल्स होते हैं, डॉग्स होते हैं, टाइगर्स होते हैं, वो जब एकदम बोलते हैं ना डराने वाली साउंड निकालते हैं, एकदम बहुत एकदम वायलेंटली साउंड करते हैं, तब हम क्या बोलते हैं उसको, स्नार्लिंग बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं कि वो क्या कर रहे हैं, स्नाल कर रहे हैं, ओके। पहला मतलब मैंने आपको बता दिया, अपने चंगुल में, अपनी ग्रह में फंसाना, यानी कोई एनिमल जब बहुत ज्यादा अपने दांतों के साथ में किसी अपने जो शिकार होता है उसको पकड़ लेता है, एकदम फंसा लेता है अपने चंगुल में, तो उसे भी हम क्या बोलेंगे, स्नाल बोलेंगे, ठीक है। लेकिन ज्यादातर जो इसका मतलब यूज होता है वो गुर्राने में यूज होता है, स्नालिंग, यानी जो जो एनिमल्स होते हैं वो ह्यूमंस को या किसी दूसरे जानवरों को डराने के लिए जो आवाज निकालते हैं, गुर्राते हैं, उन्हें हम स्नालिंग बोलते हैं, ओके। चलिए सिनोनिम्स इसके हो जाएंगे इंटेंगल, यानी इंटेंगल करना यानी फंसाना, ग्रोउल करना, ग्रोउल का मतलब क्या होता है कि गुर्राने वाली आवाज निकालना, ठीक है, डरावनी आवाज निकालना। एंटोनिम्स इसके हो जाएंगे अनटैंगल मतलब ग्रह से छूटना, फ्री करना यानी एकदम फ्री कर देना, ठीक है। तो ये क्या हो जाएंगे इसके सिनोनिम्स और एंटोनिम्स हो जाएंगे। I hope इसका मतलब आपको समझ में आ गया होगा। दो मतलब है, जैसा मैं हमेशा बोलती हूँ, एक वर्ड के कई तरीके से आ, मतलब हम देख सकते हैं, डिपेंड करता है कि वो कैसे एक सेंटेंस में यूज हो रहा है, ठीक है। चलिए तो इसका यूज देख लेते हैं। The dog started to snarl at each other so I had to separate them. Dogs जो थे वो एक दूसरे की तरफ क्या करने लग गए, स्नाल करने लग गए, यानी गुर्राने लग गए। तो मुझे उन लोगों उनको क्या करना पड़ा, अलग करना पड़ा, अलग अलग करना पड़ा, ठीक है। तो स्नालिंग मतलब क्या होता है, या तो एकदम गुस्से से गुर्राना या फिर अपनी गिरह यानी चंगुल में फंसाना, ओके। चलिए जी, नेक्स्ट वर्ड है हमारा, क्या वर्ड है, स्पेक्ट्रे। ओके, स्पेक्ट्रे जो होता है इसका मतलब होता है बेसिकली अ शैडो, ठीक है। लेकिन जैसे अपन बोलते हैं ना कि वैसे तो ऐसी चीजें होती नहीं है, मैं नहीं मानती कि जैसे भूत, काली छाया।
आत्मा का साया, ये सारी जो चीजें होती है ना, ये हम स्पेक्ट्रे, स्पेक्ट्रे लेते हैं वर्ड, मतलब इसको बोलते हैं। तो स्पेक्ट्रे मतलब क्या हो गया, कोई ऐसी काली छाया या भूत आप कह सकते हो, ठीक है। जो ऐसा होता है ना कि शेडो, हमारी शेडो किस कलर की होती है, शेडो बेसिकली क्या होता है, एक स्पेक्ट्रम होता है, यानी शेडो इज नॉट एक्चुअल, ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ हमारी रिफ्लेक्शन है। तो वैसे भी हम किसी की शेडो देखते हैं किसी और की, तो हमें क्या लगता है, वो भूत है, ठीक है। तो वैसे ही जो स्पेक्ट्रे है उसका मतलब क्या हो गया, भूत हो गया, या फिर कोई काली छाया होगी, काली परछाई होगी या शेडो होगी, ठीक है। चलिए सिनोनिम्स इसके हो जाएंगे फैंटम, ठीक है। फैंटम, फैंटम का भी मतलब क्या होता है, काली छाया है या परछाई किसी की। एपरिशन, ठीक है, एपरिशन का भी मतलब क्या होता है, सेम मतलब होता है कि कोई हेलुसिनेशन। एक वर्ड बहुत अच्छा यूज होता है, मैं आपको बता देती हूँ, कई बार मैंने इसका वर्ड देखा, थोड़ा सा बड़ा वर्ड है लेकिन मैं इसको डेफिनेटली दोबारा भी इसको यूज करके आपको इसका अच्छे से मीनिंग बताऊंगी। हेलुसिनेशन, हेलुसिनेशन एक, अ, कह सकते हैं स्टेट होती है माइंड की, जब हमें ऐसी चीजें दिखती हैं जो वहां पर नहीं होती, यानी it's all in our mind. ऐसी चीजें दिखना या ऐसी चीजें सुनना जो कि हमारे आसपास नहीं है लेकिन हमारे माइंड के अंदर है, ठीक है। तो ये जो भूत वगैरह स्पेक्ट्रे वगैरह होती है ना, ये सब हमारे माइंड में होता है। तो हेलुसिनेशन उस स्टेट को बोलते हैं। तो सेम चीज वैसे ही वर्ड यहाँ पर क्या यूज हुआ है, एपरिशन, ठीक है। तो ये स्टेट है। ओके, एंटोनिम्स इसके हो जाएंगे रियलिटी यानी एक्चुअलिटी, जो एक्चुअल में चीजें हैं वहां पर, और लिविंग सोल, ठीक है, बिकॉज भूत हम किसको बोलते हैं, विच आर लाइक डेड, और लिविंग सोल यानी जो जीता जागता पर्सन है। ओके, तो स्पेक्ट्रे का मतलब क्या होता है, एक भूत या फिर एक काली छाया। ओके, चलिए देखते हैं कि क्या इसका यूज किया है हमने कि it was its spectre which had just passed before his eye. उसकी आंखों के सामने बिल्कुल उसका क्या गया था, एक स्पेक्ट्रे गया था, काली छाया गई थी या फिर उसका भूत गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हमारा। तो नेक्स्ट वर्ड है आज का नेव, ठीक है। वर्ड क्या है, नेव। अच्छा, ये नेव नहीं है, ये वाला, इस वर्ड का मतलब भी हमने पढ़ा था, नेव नहीं है, ये क्या है, नेव, ठीक है, के लगा हुआ आगे तो नेव है ये। अच्छा, नेव का मतलब बेसिकली होता है ऐसा डिसऑनेस्ट पर्सन जिस पर भरोसा नहीं किया जा सके, जो धोखा देगा आपको, ठीक है, बेसिकली दुष्ट आप बोल सकते हो, ठीक है, एकदम दुष्ट आदमी जो कि जिस पर बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं किया जा सकता, ठीक है। सिनोनिम्स इसके देख लेते हैं। विलन, मूवीज वगैरह में आपने क्या देखा है, हीरो होता है मतलब अच्छे काम करता है, बहुत ही, अ, अच्छा होता है, काइंड होता है, राइट। लेकिन जो विलन होता है वो कैसा होता है, नेव होता है। विलन का मतलब यही होता है कि दुष्ट पर्सन जो कि सारी चीजों को गलत करने के लिए ही इस दुनिया में आया है, ठीक है। रोग, ठीक है, रोग नेशन हमने एक मूवी मैंने देखी थी टॉम क्रूज की, तो रोग का मतलब होता है ऐसी लोग जो कि बिल्कुल ही डिसऑनेस्ट हैं, गुंडे बदमाश बोलते हैं ना हम, वो हो गया। ओके, एंटोनिम्स इसके हो जाएंगे हीरो या फिर एंजल, ठीक है, या फिर a kind person, good person, ये सारे इसके क्या हो जाएंगे, एंटोनिम्स हो जाएंगे। तो नेव मतलब एकदम दुष्ट आदमी, एकदम डिसऑनेस्ट पर्सन, ठीक है।
यूज देखते हैं इसका कि Jason is a knave who will not hesitate to steal money from his family members. Jason जो है वो एक नेव है, यानी बहुत ही दुष्ट किस्म का आदमी है, जो कि अपने फैमिली मेंबर से भी पैसे चुराने में हेजिटेट नहीं करेगा। हेजिटेट का मतलब होता है हिचकिचाना, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं हिचकिचाएगा, ठीक है। तो एक और वर्ड हमने सीख लिया, हेजिटेट करना यानी हिचकिचाना, थोड़ा सा डरना, सहमना। तो वो अपने फैमिली मेंबर से भी पैसे चुराने में नहीं हिचकिचाएगा। क्यों? क्योंकि वो क्या है, वो एक नेव है, यानी एक कह सकते हैं बहुत ही दुष्ट आदमी है। अच्छा, इसको वर्ड को याद कैसे करेंगे? नेव को ना आप बोल सकते हो कि नेवला, राइट, बिकॉज नेवले को हम कंसिडर करते हैं बेसिकली एक दुष्ट, थोड़ा सा वॉयलेंट टाइप ऑफ एनिमल, ठीक है। तो नेव का मतलब क्या हो गया? दुष्ट या फिर सही प्रकृति का आदमी नहीं होना। ओके, चलिए नेक्स्ट वर्ड हमारा हो जाएगा पीर, ठीक है, पीर, ठीक है। इसको पीर भी कोई लोग बोलते हैं, कोई लोग पेयर बोलते हैं, दोनों ही सही है। तो पेयर हम इसको बोलेंगे। तो पेयर का मतलब होता है आपके साथ में काम करने वाला, या फिर मैं आपको बोलूंगी आपके सेम लेवल पर काम करने वाला। जैसे एक ऑर्गेनाइजेशन होती है, आपने हायरार्की सिस्टम पढ़ा है ना कि इस तरह से ये पाई चार्ट सबने पढ़ा होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर टॉप मैनेजमेंट होता है, फिर उससे नीचे मैनेजर्स आ जाते हैं, फिर उससे नीचे जो हमारे जो ऑफिस स्टाफ है, जैसे ऑफिस बॉय है या जो छोटा मोटा काम करने वाले हैं, वो थर्ड सेक्टर में आ जाएंगे। इस तरह की चीज़ें हमने पढ़ी हैं, यानी हायरार्की सिस्टम होता है एक किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी भी कंपनी में। तो जैसे कि आपने पुलिस फोर्सेस में भी देखा होगा कि पहले हमारे ये जो कांस्टेबल्स वगैरह होते हैं, फिर इनके ऊपर जो हमारे एसआई वगैरह होते हैं, फिर उसके ऊपर एसपी वगैरह, ऐसे मतलब रैंक्स बढ़ती जाती हैं। तो पेयर का मतलब होता है वो लोग जो आपकी सेम लेवल पर काम कर रहे हैं, ठीक है, ना आपसे ऊपर ना आपसे नीचे, एकदम सेम लेवल पर आपके काम कर रहे हैं, ठीक है। सहकर्मी यानी सेम साथ में काम करने वाले। ओके, सिनोनिम्स इसके हो जाएंगे को वर्कर और कंपेयर। कंपेयर भी सेम वर्ड होता है, ठीक है। को वर्कर इसका एक अच्छा सिनोनिम है, क्लोज सिनोनिम है। एंटोनिम इसके हो जाएंगे कॉमनर। कॉमनर का मतलब होता है आम पर्सन, और दूसरा हो जाएगा जूनियर। जूनियर यानी आपसे नीचे काम करने वाला या फिर जिसकी पोजीशन आपसे कम है या आपसे कम एक्सपीरियंस रखने वाला आपका जूनियर हो जाएगा। ओके, सो पेयर का मतलब क्या होगा? आपके सेम लेवल का सेम पोजीशन पर काम करने वाला। ओके, चलिए, the teacher assigned several peer groups for the project on famous poets. ठीक है, टीचर ने क्या होता था स्कूल में भी ऐसे ना ग्रुप्स में डिवाइड कर देते थे। तो ग्रुप्स में जब डिवाइड करते थे, जैसे चार लोग हैं, चार लोगों को एक साथ काम करना होता था, तो टीचर ने पेयर ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया, जो कि फेमस पोइट्स जो थे, फेमस जो कवि हैं, उन पर उनको प्रोजेक्ट बनाना था। ठीक है, तो जो चार लोग हैं उनका काम क्या होगा, एक जैसा होगा, उनकी पोजीशन भी एक जैसी होगी, ठीक है, और काम भी उनमें आधा आधा बढ़ जाएगा, लेकिन लेवल उनका कैसा होगा, एक। तो वो आपस में क्या हो गए, पेयर हो गए। ठीक है, यानी एक दूसरा दूसरे पर्सन का क्या लगा, पेयर लगा। पेयर का मतलब क्या हो गया, सहकर्मी, यानी साथ में काम करने वाला।
चलिए जी, नेक्स्ट वर्ड जल्दी से देख लेते हैं। तो हमारा नेक्स्ट वर्ड है एग्जैम्प्ट करना। एग्जैम्प्ट करना, एग्जैम्प्ट बहुत ही अच्छा वर्ड है, कई जगह यूज किया गया है। जो कि कॉमर्स के स्टूडेंट्स हैं ना, उन्हें तो बिल्कुल पता होगा कि एग्जैम्प्ट का मतलब क्या हो जाए, क्या होता है कि देखिए जब भी हम टैक्स पढ़ते हैं ना, टैक्सेशन, आई थिंक आपकी सबकी ग्रेजुएशन में जो भी कॉमर्स वाले हैं उनके टैक्सेशन ज़रूर एक सब्जेक्ट रहा होगा, ठीक है। तो टैक्सेशन में क्या होता है, हमें होता है कि कुछ जो हमारी इनकम्स होती है ना वो एग्जेम्प्टेड होती हैं, ठीक है। एग्जेम्प्टेड का मतलब क्या हो गया, जो हमारी जिन पर टैक्स नहीं लगेगा, यानी टैक्स से उनको क्या मिल चुकी है, छूट मिल चुकी है, यानी वो टैक्स फ्री हो चुकी है, ठीक है। तो किसी चीज, अ, से क्या करना, किसी पर्सन को छूट देना कोई, या फिर उसको उस चीज से वंचित कर देना, या फिर उस पर्सन को उस पर्टिकुलर चीज से फ्री कर देना, क्या होता है, एग्जेम्प्ट करना, ठीक है। अच्छा, एग्जेम्प्ट क्या हो गया, एक वर्ब हो गई, ठीक है। सिनोनिम्स इसके हो जाएंगे फ्री करना, free from, not liable to, जब आप किसी चीज के लिए लायबल नहीं हो, ठीक है, आप किसी चीज को, आ, करने के लिए या कोई टैक्स देने के लिए या कोई पैसा देने के लिए लायबल नहीं हो, यानी आप फ्री हो चुके हो उस चीज से, तो उसका मतलब क्या होगा, यू आर एग्जेम्प्टेड, ठीक है। चलिए एंटोनिम्स इसके हो जाएंगे लायबल, यानी आपको कंपलसरी वो चीज करनी है, सब्जेक्ट टू, सब्जेक्ट टू यानी आपको जरूर ये चीज करनी पड़ेगी, ये जो पर्टिकुलर आपका काम है ये बिना इस चीज के नहीं होगा, यानी आप एग्जेम्प्टेड नहीं हो, ठीक है। तो सब्जेक्ट टू, लायबल टू, ठीक है, ये क्या हो जाएंगे हमारे एग्जेम्प्ट के एंटोनिम्स यानी ऑपोजिट वर्ड्स हो जाएंगे। यूज देखते हैं इसका कि true nobility is exempt from fear. जो ट्रू यानी जो सच्ची नोबिलिटी है, नोबल लोग होते हैं ना, बहुत ही ज्ञानी लोग होते हैं, तो जो सच्ची जो कह सकते हैं ना ज्ञान जो है वो क्या है, इज एग्जेम्प्ट फ्रॉम फियर, कि जो डर नहीं है, डर से एक तरह से फ्री हैं वो लोग, ठीक है, तो वो क्या है, ट्रू नोबिलिटी है, एग्जेम्प्ट फ्रॉम फियर यानी free from the fear, okay. चलिए जी नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं जल्दी से। तो जो हमारा नेक्स्ट वर्ड है वो है शन। क्या वर्ड है, शन। छोटा सा वर्ड है लेकिन इसका मतलब अच्छा है, बहुत सारे इसके मतलब निकलते हैं, दो उसमें मेजर इसके मतलब हैं। शन करना या तो किसी चीज को टालना, इग्नोर करना, ठीक है, या फिर किसी चीज को क्या करना, किसी चीज से दूर रहना, ठीक है। एक वर्ड हमने सुना होगा हिंदी में स्लैंग लैंग्वेज में बोलते हैं किसी को ऐसे धिक्कारना या फिर किसी चीज से दूर हट जाना, ठीक है, उस किसी चीज को छोड़ देना, वो क्या हो जाएगा, शन करना। शन यानी उस चीज को हमें टच भी नहीं करना, ठीक है। जैसे कई सारे लोग होते हैं ना, उनके घर में जैसे लहसुन प्याज नहीं खाया जाता, तो उनके घर में क्या चीज है, लहसुन प्याज को क्या किया हुआ है, शन किया हुआ है, यानी उससे दूर रहा हुआ है, ठीक है। चलिए शन क्या हो गया, शन का मतलब हो गया एक वर्ब हो गई और जिसका मतलब क्या हो गया, किसी चीज को टालना या किसी चीज से दूर रहना, ओके। चलिए सिनोनिम्स इसके हो जाएंगे इवेड करना, इवेड करना यानी किसी चीज से दूर भागना, एक वर्ड है इश्यू करना, इश्यू यानी किसी चीज से दूरी बना लेना या किसी चीज को बिल्कुल अबैंडन कर देना, ठीक है, छोड़ देना, त्याग देना, ठीक है। अबैंडन भी आप इसका एक सिनोनिम लिख सकते हो, अबैंडन। चलिए एंटोनिम इसके हो जाएंगे किसी चीज को एक्सेप्ट करना या किसी चीज को welcome करना या फिर किसी चीज को अडेप्ट करना। किसी आदत को, किसी एक्टिविटी को हम अडेप्ट करते हैं या फिर हम उसको अपनी लाइफ में लेकर आ जाते हैं। तो एक्सेप्ट, welcome, adapt, ये क्या हो जाएंगे इनके शन के क्लोज एंटोनिम यानी ऑपोजिट वर्ड्स हो जाएंगे। देखते हैं इसको यूज कि he shuns parties and social events. वो पार्टीज और जो सोशल इवेंट्स हैं उनको क्या करता है, अवॉइड करता है या फिर उनसे दूर रहता है। अच्छा, तो ये जो ये पर्सन है जिसकी हम बात कर रहे हैं ये क्या हो गया, ये एक इंट्रोवर्ट हो गया। कई बार मैंने बात की है, ये क्या हो गया, इंट्रोवर्ट हो गया, यानी ये खुद खुद में रहने वाला है, सोशल गैदरिंग्स इसको पसंद नहीं है। लेकिन अगर इसी जगह इसको सोशल गैदरिंग या पार्टीज पसंद होती तो ये क्या हो जाता, एक एक्सट्रोवर्ट हो जाता। एक्सट्रोवर्ट यानी जो सोसाइटी वगैरह, जिसको पार्टीज वगैरह, दोस्तों के साथ रहना, घूमना फिरना, ये चीज़ अच्छी लगती है, वो एक्सट्रोवर्ट। इंट्रोवर्ट जो खुद खुद में रहता है, घर में ही बंद रहता है, ज़्यादातर ज़्यादा सोसाइटी में मिलता जुलता नहीं है, ठीक है। So he shuns parties and social event, वो पार्टी सोशल इवेंट्स को क्या करता है, शंस करता है, यानी उनसे दूर रहता है, ठीक है, गॉट it. चलिए जी, आज का लास्ट वर्ड देख लेते हैं। तो आज का जो लास्ट वर्ड है वो है फॉरबेरेंस, ठीक है। फॉरबेरेंस जो वर्ड है एक नाउन है ये, ठीक है। चलिए फॉरबेरेंस वर्ड का मीनिंग निकालते हैं यहीं से। देखो बेयर, किसी चीज को बेयर करना, किसी चीज को सहना, ठीक है, किसी चीज का बोझ उठाना क्या होता है, बेयरेंस, बेयर। तो फॉरबेरेंस यानी सहनशीलता, टॉलरेंस कह सकते हो, यानी आपकी जो किसी चीज को झेलने की जो पावर है वो बहुत ज्यादा है। तो सहनशीलता इसका क्या हो जाएगा, मीनिंग हो जाएगा फॉरबेरेंस का, ठीक है। किसी चीज को झेलना, किसी चीज का बोझ उठाना, ठीक है, और उससे कतराना नहीं बिल्कुल भी, वो क्या हो जाएगा, फॉरबेरेंस, ठीक है। एक क्वालिटी है ये, तो क्वालिटी हमें पता है क्वालिटी क्या होती है, एक नाउन होती है। चलिए सिनोनिम्स इसके हो जाएंगे टॉलरेंस, टॉलरेंस का भी मतलब क्या होता है, सहनशीलता। पेशेंस, पेशेंस का भी मतलब क्या होता है, जो पर्सन बहुत ज्यादा जल्दी जल्दी नहीं करता, थोड़ा धैर्य होता है उसमें, वो हम क्या बोलते हैं, पेशेंस। ओके, एंटोनिम्स इसके हो जाएंगे इम्पेशेंस, ठीक है। इम्पेशेंस इसके क्या हो जाएंगे, एग्जैक्टली uh, कह सकते हैं क्लोज एंटोनिम इसका हो जाएगा। यूज देखते हैं इसका कि all around patience and forbearance are running thin, ठीक है। पूरी दुनिया में ऑल अराउंड मतलब हर जगह पेशेंस यानी धैर्य और फॉरबेरेंस यानी सहनशीलता are running thin. Running thin का मतलब होता है कोई चीज जब कम हो रही है यानी पतली हो रही है, इसका मतलब ये नहीं है, इसका मतलब है नहीं मिल रही है या फिर बहुत ही कम मिल रही है, लोगों में कम होती जा रही है। देखिए रहे लोगों में पेशेंस, टॉलरेंस कहाँ रहा है अब, ठीक है। सो वही चीज़ है कि फॉरबियरेंस का मतलब क्या है, सहनशीलता, किसी चीज़ को सहन करने की या किसी चीज़ को बेयर करने की, झेलने की पावर। ओके, चलिए जी, तो ये थे हमारे आज के कुछ important words. I hope video अच्छी लगी होगी। जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया, कोई भी वर्ड नया सीखा हो, कहीं भी आपने देखा हो, मतलब नहीं पता हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, तभी डेली वीडियो मिल पाएगी। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.